राज्य सरकार के निर्देशानुसार युवा स्वास्थ्य मिशन टीकाकरण अभियान के तहत nagpur जिले में कॉलेज के छात्रों का टीकाकरण शुरू हो गया है। यह अभियान पच्चीस अक्टूबर से दो नवंबर तक चलेगा। इस सप्ताह सभी महाविद्यालयों में टीकाकरण किया जाएगा और छात्र एवं प्राध्यापक स्वेच्छा से इस टीकाकरण अभियान में भाग लेकर टीकाकरण कराएं।
corona की दूसरी लहर में आम लोगों को कोविड टीकाकरण के लिए काफी नुकसान उठाना पड़ा। लंबी कतारों के बाद भी टीकाकरण नहीं हुआ। साठ वर्ष से अधिक आयु के व्यक्तियों को पहले टीका लगाया गया और फिर पैंतालीस वर्ष से अधिक आयु के व्यक्तियों को टीका लगाया गया। साथ ही महिलाओं का टीकाकरण किया गया। अब अठारह साल से कम उम्र के बच्चों का टीकाकरण किया जा रहा है और इस सप्ताह स्वास्थ्य विभाग की एक टीम कॉलेज में ही छात्रों का टीकाकरण कर रही है। यह अभियान स्वास्थ्य विभाग, उच्च शिक्षा विभाग, तकनीकी शिक्षा विभाग के समन्वय से कुल तीन सौ तीस महाविद्यालयों, उच्च शिक्षा विभाग के अड़सठ और तकनीकी शिक्षा विभाग के एक सौ इकहत्तर महाविद्यालयों में क्रियान्वित किया जा रहा है। इस अभियान की पहली और दूसरी खुराक छात्रों को दी जा रही है। पच्चीस अक्टूबर से दो नवंबर तक सभी कॉलेजों में टीकाकरण अभियान चलाया जा रहा है और अब तक ग्रामीण क्षेत्रों में छह हज़ार दो सौ पिचासी छात्रों और नगर निगम के कॉलेजों में कुल अठारह हज़ार छह सौ चार छात्रों का टीकाकरण किया जा चुका है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहर के साथ अभिषेक पानसी, B C N news Nagpur.